जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey और आज के सेशन में हम maritime exercise Konkan 2023 के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत और यूके की Royal Navy के बीच annually maritime exercise Konkan conduct की जाती है और इस बार मार्च 2023 में इस एक्सरसाइज को Indian Navy और Royal Navy के बीच में 20 मार्च से लेकर 22 मार्च तक आपका कंडक्ट किया गया। अगर हम इस एक्सरसाइज की लोकेशन देखें तो इस एक्सरसाइज को इस बार Indian Navy ने अरबियन में, Arabian Sea की तरफ आपके Konkan coast में कंडक्ट किया है। अब देखिए ये Konkan coast है, इसका हम आ, लोकेशन भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम भारत को देखें तो भारत हम सभी जानते हैं कि एक पेनिनसुला है, यानी कि प्रायद्वीप देश है, और हमारे वेस्टर्न सेक्टर में यानी कि महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक के इस इलाके को आपका यहाँ पे जो आप रेड लाइन देख पा रहे हो इसको हम Konkan coast कहा करते हैं। यहाँ पर इस बार की कोंकण एक्सरसाइज आपकी कंडक्ट की गई है और इसी Konkan coast के नाम पर ही इस एक्सरसाइज का नाम भी रखा गया है। इस एक्सरसाइज को रोटेशनल पीरियड पर कभी आपकी Royal, Royal Navy और कभी Indian Navy होस्ट किया करती है। इस बार के एक्सरसाइज में Indian Navy की तरफ से हमारी guided missile frigate INS Trishul ने पार्टिसिपेट किया और वहीं अगर हम बात कर लें Royal Navy की तरफ से तो उनकी HMS Lancaster जो कि Type 23 guided missile frigate है, उन्होंने वेरियस ऑपरेशंस में पार्टिसिपेट किया। और कैसे कोई भी ड्रिल, कोई भी ऑपरेशन, कोई भी आपका काउंटर टेररिज्म की टैक्टिक्स कैसे की जाए उस पर इनका जोर रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात इस एक्सरसाइज की ये रही है कि इस एक्सरसाइज में maritime operations like air, surface, sub surface ये सभी आपके कंडक्ट किए गए हैं। और जो आपका इनफ्लैटेबल टारगेट किलर टोमेटो होता है उनको हेलीकॉप्टर ऑपरेशंस की मदद से वैलिडेट किया गया है। तो देखिए अगर हम यूके की बात कर लें, भारत और यूके के जो रिलेशंस हैं काफ़ी पुराने हैं और आप सभी जानते हो कि भारत तो कॉलोनियल एक नेशन रहा ही है, लेकिन after the independence of India दोनों देशों के रिलेशन काफ़ी बेहतर हैं। यूके परमानेंट 5 मेंबर का एक सदस्य है और भारत को अपनी तरफ से पूरी तरीके से सपोर्ट करता है कि भारत भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सदस्यता ले और हम इनके साथ कई एक्सरसाइज वैलिडेट किया भी करते हैं। इस एक्सरसाइज का मेन आप, आपका यही रहा है कि दोनों देशों की जो नौसेनाएं हैं वो एक दूसरे के साथ अपने ऑपरेशंस टैक्टिक्स और एक्सपीरियंस को शेयर करके अपने आप को इस डिजिटल वॉरफेयर टेक्नोलॉजी में और भी आगे कर पाएं और maritime ऑपरेशन एक साथ कहीं भी कंडक्ट कर सकें। इस एक्सरसाइज की अगर हम हिस्ट्री देखें तो देखिए भारत और यूके के बीच में ये एनुअली बेसिस पे ये बायलैटरल एक्सरसाइज कंडक्ट की जाती है। 2004 से, ईयर 2004 से इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करना आपको शुरू किया गया है, जहां पर दोनों देशों की नौसेनाएं कॉम्प्लेक्सिटी, स्केल और इंटेंसिटी पर सबसे ज्यादा फोकस किया करती हैं। अदर देन दिस एक्सरसाइज अगर हम इंडिया और यूके के बीच देखें तो एक तो आपकी EXERCISE KONKAN हो गई जिसको 2004 से हम कंडक्ट कर रहे हैं। दूसरी आपकी एक्सरसाइज इंद्रधनुष है जो कि एयरफोर्स लेवल की बायलैटरल एक्सरसाइज है। फिर आपकी एक्सरसाइज अजय वॉरियर जो कि ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, और तीसरी आपकी एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर है। कोबरा वॉरियर एक मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज है और इस एक्सरसाइज को ईयर 2023 में भारत आपका वेडिंगटन एयरबेस यूके में जाकर इस एक्सरसाइज को मार्च के महीने में कंडक्ट किया है। तो ये सभी जानकारी, इंफॉर्मेशन आपके पास रहनी चाहिए जिससे कि आने वाले एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछे जाएं एक्सरसाइज से रिलेटेड आप अच्छे तरीके से उनका आंसर दे सकें। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट अपने एसएसबी इंटरव्यू की प्रिपरेशन SSBCrackExams के इंटरव्यू मास्टर ऑनलाइन क्लास में जुड़कर कर सकते हैं, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। इसके अलावा SSBCrackExams आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स के लिए रिटन कोर्सेज जैसे NDA, CDS, AFCAT, MNS, CAPF इन सभी कोर्सेज को लेकर आगे आया है, जहां पर आप अपने रिटन कोर्सेज की तैयारी करके अपने इंटरव्यू में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। वॉरियर 10 कोड का जरूर यूज करें हमारे कोर्स में एडमिशन लेने से पहले, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलता जाएगा। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।